नमस्कार मरुदर बुलेटिन में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अश्वीनिस रोही भाजपा कोर कमेटी ने पीडित परिवार से मुलाकात कर ली घटना क्रम की जानकारी कमेटी के पदाधीकारियों ने कहा प्रदेश नेत्रित्व को देंगे मामले की जानकारी भाजपा की प्रदेश अध्यक्ष सतीश पुनिया के नेत्रित्व में गठित तीन सदस्याई को और कमेटी ने बारा पहुच कर दुशकर्म पीडित परिवार से मिलकर पूरे घटना क्रम की जानकारी ली कमेटी ने मालपूरा विधायक कनहिया लाल चौधरी बूंदी जिला प्रभारी नरेश बंसल वे प्रदेश सदस्य छगन माहुर शामिल रहे इस दौरान उन्हों ने कहा कि पुलिस वे सरकार के द्वारा संपूर्ण मामले को दबाने का प्रयास किया जा रहा है हम पूरे मामले की जानकारी प्रदेश ने तृत्व को सौप कर पीडित परिवार को इंसाफ दिलाएंगे भाजपन नेता चगन माहुर ने प्रशासन वे सरकार पर मामले को दबाने का आरूप लगाते हुए कहा कि वर्तमान में भी पीडित परिवार की घर पर पुलिस का पहरा बिठाया हुआ है यानि की कोई भी व्यक्ती आकर उन्हें संबल नहीं दे सके उनके अंदर खौफ बना रहे उन्होंने हमसे पूरे मामले की जाच दोबारा करवाने की मांग की है पुलिस ने 161 में अलग बयान लेक बद किये हैं जबकि 164 के बयान अलग है ऐसे में लगता है कि उन पर दबाव बना कर 164 के बयान दर्ज कराए गए है इस खास खबर में बस इतना ही तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रहे ये मरुधर बुलेचिन के साथ नमस्कार